हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बालकृष्ण और Bestech Tips में आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताएंगे कि आप अपने टीवी में Chrome Browser को कैसे चला सकते हैं। ठीक है, आपके पास कोई भी Smart TV है, Android TV है या फायर स्टिक है, ठीक है, वहां पे आप जो है Google Chrome Browser को इंस्टॉल कर सकते हैं। और इस वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें कि Chrome Browser आपको इंस्टॉल करना चाहिए आपके टीवी में कि नहीं। ठीक है, इसके बारे में मैं एंड में जरूर बताऊंगा, तो एंड तक जरूर बने रहें। तो Chrome Browser इंस्टॉल करने के लिए आप सिंपल सा, बहुत सारे जो गूगल टीवी है या Android TV है उनमें बाय डिफॉल्ट जो है Chrome Browser इंस्टॉल्ड होता है। तो वो लोग क्या कर सकते हैं, अपनी ऐप्स की सेक्शन में जा सकते हैं। उनको अगर उनके टीवी में पहले से ही Google Chrome इंस्टॉल्ड होगा तो उनको उसका आइकन जो है दिखाई देगा। नॉर्मली आप सर्च भी कर सकते हैं। लेकिन जो मैक्सिमम टीवी होते हैं या Android TV होते हैं उसमें Google Chrome बाय डिफॉल्ट जो है इंस्टॉल्ड नहीं होता है। और हम अगर Android TV के गूगल प्ले स्टोर में जाएंगे तो इसमें हमें वो नहीं मिलता। ठीक है, तो इसलिए हमें थर्ड पार्टी के थ्रू जो है उसको इंस्टॉल करना पड़ता है। तो उसको इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर में जाएंगे। ठीक है, भले ही यहाँ पर वो Chrome Browser नहीं है, लेकिन हम इसकी मदद से जो है कोई दूसरा ब्राउजर इंस्टॉल करेंगे और उसके थ्रू Chrome Browser इंस्टॉल करेंगे। ब्राउजर तो हमने गूगल प्ले स्टोर में नॉर्मली ब्राउजर सर्च कर लिया है। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप बहुत सारे ब्राउजर जो है यहाँ पर शो कर रहा है। तो अगर आप रेटिंग की बात करें, पहला चार पॉइंट तीन दिखा रहा है। ठीक है, इस पर अगर आप जाएंगे, नीचे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं चौंसठ हज़ार से ज़्यादा रेटिंग है। इसका मतलब ये अच्छी ऐप है, ठीक है, क्योंकि चार पॉइंट तीन की भी रेटिंग है। अगला जो ब्राउज़र है उसमें चार पॉइंट सात की रेटिंग है और पंद्रह हज़ार के लगभग जो है रेटिंग है। तो आप यहाँ से मान सकते हैं कि ये स्टार्टिंग के दो या तीन ब्राउज़र जो है ये अच्छे ब्राउज़र है। बाद वाले भी कुछ एक अच्छे होते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो है अच्छी रेटिंग जिनकी है, ज़्यादा रेटिंग है जिनकी, और मतलब फोर प्लस से ज़्यादा जो है उनको स्टार मिले हैं, वो वाले ब्राउज़र ज़्यादा अच्छे रहते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे क्योंकि हमारे पास Chrome Browser नहीं है, ठीक है, तो हमने उसको इंस्टॉल करने के लिए हम कोई सा भी जो ब्राउज़र है उसको ओपन करेंगे। सपोज के लिए हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है, टीवी वेब ब्राउज़र। तो जो भी आपके टीवी में है ब्राउज़र, आप उसको नॉर्मली इंस्टॉल कर देंगे। और जो इस ब्राउज़र के थ्रू जो है Chrome Browser को इंस्टॉल नहीं करना चाहते तो सिंपल सा आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, वहाँ पर हम आपको आइडिया दे देंगे। अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, अपने मोबाइल में जो है Chrome Browser को इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद सेंड फाइल टू टीवी की मदद से जो है अपने टीवी में ट्रांसफर कर सकते हैं या अपने लैपटॉप में ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके बाद पेन ड्राइव के थ्रू अपने टीवी में जो है उसको रख सकते हैं फाइल को। ठीक है, तो ये शॉर्टकट तरीका है। यहाँ पर हम Chrome Browser की फाइल को ही डाउनलोड करने के लिए जो है वेब ब्राउजर का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम इसको ओपन कर देते हैं। और इसकी जगह अगर मैं बताऊं तो बेस्ट तरीका मुझे पेन ड्राइव वाला रहता है, क्योंकि आप सिंपल से अपने मोबाइल में इंस्टॉल करेंगे, दो मिनट में काम हो जाता है। ठीक है, किसी भी फाइल को इंस्टॉल करने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से जो है इस ब्राउज़र का लेआउट आ रहा है। तो नॉर्मली गूगल फ्रंट में ही आ रहा है इसमें। आप चाहो तो यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। तो हम गूगल पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर हमें क्योंकि Chrome Browser चाहिए तो हम Chrome Browser के बारे में यहाँ पर लिखेंगे।
Chrome browser download for Android TV, ये सर्च करने के बाद हम नॉर्मली ओके पे प्रेस कर देंगे। मेरे हिसाब से तो ये सेम चीज़ आप अपने मोबाइल से करें, ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। उसके बाद आप नीचे नीचे स्क्रॉल करेंगे, ये देख सकते हैं आप, आपको यहाँ पर वेबसाइट आ रही है एपीके मिरर। ये एक जेन्युइन और ट्रस्टेड वेबसाइट रहती है हमेशा आ, किसी भी एपीके को डाउनलोड करने के लिए। तो हम इस पर क्लिक कर देंगे, डाउनलोड के बटन पर क्लिक करेंगे। इसके नीचे नीचे लिखा होगा डाउनलोड फाइल करने के लिए, ठीक। तो हमने ऑलरेडी जो है इस फाइल को ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है अपने टीवी में, तो आप वो वाला जो तरीका है यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मली मोबाइल से करोगे तो ज़्यादा बेटर रहता है, टीवी में थोड़ा सा लफड़ा रहता है। अब आप क्या करेंगे, जब भी आपने किसी ब्राउज़र के अंदर इस तरह से थर्ड पार्टी ऐप को आप इंस्टॉल करेंगे तो वो फाइल हमेशा आपको दिखाई नहीं देगी उसके बाद। तो आपने हमेशा कोई भी फाइल मैनेजर जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये एफ एक्स फाइल मैनेजर है, आपको गूगल प्ले स्टोर में मिल जाएगा, ठीक है। तो हम इसको ओपन कर देते हैं। आप कोई सा भी फाइल मैनेजर डाउनलोड कर सकते हैं अगर नहीं होगा आपके टीवी में। तो यहाँ पर हमारा पेन ड्राइव है मीडिया कार्ड के अंदर, तो इस पर हम ओके कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो क्रोम ब्राउज़र है उसकी फाइल है, तो इसको हम ओके प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद अननोन सोर्स अनेबल करने को आएगा कुछ एक के टीवी में, तो आप अनेबल कर देना। उसके बाद डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो उसके बाद आप देख सकते हैं इसको इंस्टॉल करने का ऑप्शन आ रहा है, तो हम इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ऐप्स इंस्टॉल इंस्टॉल हो चुकी है, हम डन पे प्रेस कर देते हैं। अब क्या होगा कि हम फाइल इंस्टॉल कर चुके हैं, ठीक है, आपके सामने। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे कि जो हमारा क्रोम ब्राउज़र है वो यहाँ पे कहीं पे शो नहीं हो रहा। तो उसके लिए आपको एक और ऐप्स की जरूरत पड़ेगी, साइड लोड लॉन्चर, ठीक है। आप नॉर्मल सा गूगल प्ले स्टोर में जाएंगे और यहाँ पर आप फटाक से सर्च करेंगे साइड लोड लॉन्चर। तो ठीक है, आप इस तरीके से गूगल प्ले स्टोर में साइड लोड लॉन्चर के नाम से किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। ये साइड ऐप सबसे अच्छी एप्लीकेशन है। इसके अलावा आप कोई भी कोई भी साइड लोड जो लॉन्चर है आप अपने टीवी में इंस्टॉल कर सकते हैं। हमारे टीवी में पहले से ही है प्रोजेक्टिविटी लॉन्चर, तो ये भी साइड लोड लॉन्चर का ही काम करता है, इसलिए हम उसको इंस्टॉल नहीं कर रहे साइड लोड लॉन्चर को, ठीक है। तो हम अपना प्रोजेक्टिविटी लॉन्चर को ओपन कर देते हैं। आपको काफ़ी बार बताया है, तो इसके बहुत सारे फायदे रहते हैं। एक तो थीम का लेआउट काफ़ी अच्छा लगता है स्मूथ, और दूसरा ये होता है कि इसमें आपकी जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है वो भी आप इजीली इंस्टॉल वगैरह और देख सकते हैं, ठीक है। अब आप देखेंगे यहाँ पर भी नहीं दिखाई दे रही है आपको, तो आप जैसे जैसे नीचे से स्क्रॉल करेंगे तो हमें जो क्रोम ब्राउज़र है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इस पर हम ओके प्रेस कर देंगे, ठीक है। तो हमारी आईडी आ रही है, तो हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। हम नो थैंक्स पे क्लिक कर देंगे। अब आप जब देखेंगे गूगल क्रोम को आप जब इंस्टॉल कर देंगे, यानी आपका जो रिमोट है, ठीक है, वो इस पर प्रॉपरली वर्क नहीं करता। अभी तो कर रहा है, लेकिन बहुत सारी जगह पर ये प्रॉपर काम नहीं करेगा, ठीक है। इसमें थोड़ी बहुत दिक्कत रहेगी, चलता रहेगा लेकिन थोड़ी बहुत दिक्कत रहेगी। तो आप देख सकते हैं हमने माउस को जो है इसके साथ प्लग किया है। तो अब हम यहाँ पर कुछ भी सर्च करेंगे तो वो हमें दिखाई देगा। तो जैसे हम इस पर जाएंगे, अब कुछ एक जगह पे जो अपना रिमोट है वो काम कर जाता है। अमेज़ॉन, तो जैसे ही हमने अमेजोन बोला तो आप देख सकते हैं अमेजोन टॉप पे आ रहा है। तो जैसा आपका नॉर्मल ब्राउज़र में चलता है अपने मोबाइल के, सेम आप देख सकते हैं आपके टीवी में भी चल रहा है, ठीक है, एज इट इज़. इस तरीके से आप देख सकते हैं प्रॉपर जिस तरीके से आपका Google Chrome Browser चलता है, क्योंकि हमने Google Chrome Browser को ही अपने टीवी में इंस्टॉल किया है, तो सेम उसी तरीके से चलेगा और आपका जो रिमोट है वो भी वर्क कर रहा है। तो अभी हम फ्लिपकार्ट सर्च कर लेते हैं इसमें और फ्लिपकार्ट की वेबसाइट को जो है ओपन कर लेते हैं एग्जाम्पल के लिए। आप देख सकते हैं कि प्रॉपर जो है टीवी में फ्लिपकार्ट की वेबसाइट ओपन हो चुकी है। इसी तरीके से आप जो है आ, कोई भी आपकी कोई भी वेबसाइट या कुछ भी आप जो है ब्राउज़ करना चाहते हैं वो अपने टीवी में ब्राउज़ कर सकते हैं और ओपन वगैरह कर सकते हैं अपने टीवी में फाइल। हम इमेज पे क्लिक करते हैं तो इमेज मतलब यहाँ पे जितने भी इनके फंक्शन है, ठीक है, प्रॉपर यहाँ पे काम करेंगे हर एक चीज़ में। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि प्रॉपर जो है क्रोम ब्राउज़र आपका टीवी में चल पड़ता है। तो अब हम एंड में कंक्लूजन की तरफ आ जाते हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आप आ, मेरी बात माने तो Google Chrome Browser आप टीवी में अपने इंस्टॉल कर सकते हैं। आपने देखा आपको सिर्फ साइड लॉन्चर की जरूरत है, फाइल मैनेजर की जरूरत है और नॉर्मल जो है आप अपने टीवी में प्रॉपर यूज़ कर सकते हो क्रोम ब्राउजर, ठीक है, कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं है। तो कई जगह आपका ये रिमोट जो है प्रॉपर वर्क नहीं करेगा, जैसे स्क्रॉल डाउन अप और डाउन तो हो रहा है, लेकिन आप किसी जगह पे ओके मारना चाहते हैं, क्लिक करना चाहते हैं, तो वहाँ पर आप क्लिक नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो उसकी जगह आपको माउस का यूज़ करना पड़ेगा। तो आप देख भी सकते हैं आपको यहाँ पर एक माउस का होवर दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये देख सकते हैं कर्सर। तो बहुत सारे आपको यूट्यूब पे वीडियोस मिल जाएगी कि आप क्रोम ब्राउज़र को जो है टीवी में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, कैसे देख सकते हैं। तो मेरा यही मानना है कि आप बिल्कुल भी इंस्टॉल ना करें, आपको बहुत ज़्यादा नुकसान है। पहला, क्योंकि आपको माउस चाहिए। दूसरा, आप मोबाइल से भी कर सकते हैं, मोबाइल में भी स्क्रॉल का ऑप्शन आता है अगर आप गूगल होम करके एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे। लेकिन इतनी सरदर्दी करने के बावजूद भी जो आप क्रोम ब्राउज़र चलाएंगे, अगर अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो मैं दो दिन से इस क्रोम ब्राउज़र को जो है टीवी में इंस्टॉल करने का तरीका ढूंढ रहा था प्रॉपर। बहुत सारी एप्लीकेशन तो इसमें चलेगी नहीं क्रोम ब्राउज़र की। उसके बाद अगर आप चला भी लोगे उसमें बहुत ज़्यादा लैग करता है, आपका टीवी लैग करेगा, आपका ब्राउज़र लैग करेगा, ठीक है, एक सिंपल इस क्रोम ब्राउज़र की वजह से। इसके बहुत सारे झंझट है, ऊपर से आपको इतनी सारी एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी पड़ रही है इस वजह से, और ये प्रॉपर तरीके से रन भी नहीं करता, लैग करता है और भी बहुत सारे झंझट है। और जितना भी काम आपका ये क्रोम ब्राउज़र में हो रहा है उतना आप जो बाय डिफ़ॉल्ट आपके टीवी में है ब्राउज़र उन पर आप सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको डेमो के लिए दिखा भी देता हूँ। जैसे हम यहाँ से बाहर निकल जाते हैं, सबसे पहले हम इस ब्राउज़र पे चले जाते हैं, ब्राउज हेयर पे, इस वाले को ओपन कर देते हैं। यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे आप कुछ भी सर्च करेंगे तो आपका Google Chrome की तरह, यानी आपका जो गूगल का ब्राउज़र है उसमें सर्च होगा, ठीक है, गूगल डॉट कॉम की वेबसाइट में सर्च होगा। ऐसा नहीं कि आप कहीं और जाओगे, बस ये जो ब्राउज़र है वो डिफरेंट है क्रोम की जगह और बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। और इनमें ना आपका टीवी लैग होगा, ना आपको किसी ना किसी तरह की आपको एक्स्ट्रा फाइल इंस्टॉल करने की जरूरत है। और यहाँ आप देख सकते हैं आप I P T V का ऑप्शन है, अगर आप ओके प्रेस करेंगे तो यहाँ से आप डायरेक्ट टीवी वगैरह रेंट कर सकते हैं, ठीक है, अगर आपके पास हाँ सर्विस प्रोवाइडर है। उसके बाद आप जाएंगे आगे एड ब्लॉकर, कुछ भी आप सर्च करेंगे तो आपको अपने एड ब्लॉकर को यहाँ से ऑन और ऑफ कर सकते हैं, किसी भी तरह की इनमें ऐड नहीं आती। बुक मार्क पे जाएंगे तो आपके जितने भी फेवरेट वेब पेज है, आप समझ गए होंगे, जो भी आप वेबसाइटें ज़्यादा यूज़ करते हैं तो उनको आप बुक मार्क कर सकते हैं।
ठीक है। तो डायरेक्ट आप यहाँ से फिर लॉगिन कर सकते हैं और इसमें आपका झंझट भी नहीं जाता। हिस्ट्री पे जाएंगे तो आपका जितना भी आपने सर्च किया होगा वो हिस्ट्री में आपका शो करेगा, ठीक है। निंजा मोड मतलब इनकॉग्निटो मोड सेम, जैसे हम ओके करेंगे तो इनकॉग्निटो मोड में जो है आप सर्च कर सकते हैं प्राइवेसी के लिए। और सेटिंग में जाएगा तो इनकी सेटिंग भी बिल्कुल सिंपल सी रहती है, ठीक है। आप देख सकते हैं एड ब्लॉकिंग के लिए हमने अनेबल किया हुआ है, मतलब बाय डिफॉल्ट अनेबल रहता है, कुकी जावास्क्रिप्ट और ख़त्म, ठीक है। तो इतना लाइट वेट ब्राउज़र है और इतनी फास्ट चलते हैं ये, ठीक है। अब एक और ब्राउज़र मैं आपको जैसे इंस्टॉल करके बता देता हूँ, सर्च कर देते हैं हम ब्राउज़र, ठीक है। अब हम पहले ब्राउज़र की जगह दूसरे ब्राउज़र को इंस्टॉल कर लेते हैं। आप देख सकते हैं रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है, 4.7, मतलब 4 से ऊपर जिनकी भी रेटिंग है आपके टीवी में वो सबको आप इंस्टॉल कर सकते हैं, चाहे आपके पास Android TV है चाहे नहीं, आ, कोई बाय डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र भी है तो वो भी बेस्ट है। तो यहाँ पर आप सिंपल सा देख सकते हैं, हमें किसी तरह की साइड लोड की भी लॉन्चर की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल सा हम इस ब्राउज़र पे क्लिक कर देंगे। ये ब्राउज़र इतने सिंपल और फास्ट होते हैं कि बहुत ही तेज़ी से चलते हैं। क्रोम ब्राउज़र के मुकाबले 99% जो है ज़्यादा बेस्ट परफॉर्मेंस देते हैं ये टीवी के हिसाब से, क्योंकि Google Chrome Browser जो है आपके टीवी के लिए नहीं बनाया गया है कंपनी के द्वारा, यानी गूगल ने नहीं बनाया नॉर्मली। पे आप नॉर्मली बोल के सर्च कर सकते हैं, इनकॉग्निटो मोड है और यहाँ पर कोई भी वेबसाइट वगैरह या सर्च कर सकते हैं। जैसे ओके प्रेस करेंगे, हमने रिसेंटली जो है गूगल सर्च किया था नॉर्मल, तो हम गूगल के होम पेज को ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं सर्च करने पर जो है स्टार्ट पेज करके इनके ब्राउज़र का कोई नाम होगा, ठीक है। तो आप नॉर्मल जाएंगे नीचे और गूगल की वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं, ठीक है। उसके अंदर आप सर्च करना चाहें तो उसके अंदर कुछ भी सर्च कर सकते हैं। देख सकते हैं आप सेम जो आप Google Chrome में करते हैं सेम एज इट इज़ यहाँ पे आप कर सकते हैं। जो भी चीज़ें आपने सर्च करनी है वो यहाँ से सर्च कर सकते हैं और सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। एग्जाम्पल के लिए टॉप 5 Android TV फॉर 2024, और आप देख सकते हैं बहुत ही तेज़ी से इसमें जो है ओपन भी हो रहा है और फास्ट स्क्रॉल वगैरह सब कुछ, ठीक है। काफ़ी स्पीड में जो है रन वगैरह भी हो रही है चीज़ें। जैसे नॉर्मली हम किसी भी वेबसाइट पे क्लिक कर देते हैं, मान लेते हैं इस पर कर देते हैं, तो आप देख सकते हैं वेबसाइट जो है काफ़ी जल्दी लोड भी हो गई और इस तरीके से आप प्रॉपर इस पर काम भी कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं बहुत ही मतलब सही स्पीड में, जितनी तेज़ी से आपके मोबाइल में चीज़ें खुलती है उतनी ही तेज़ी से इन बाकी ब्राउज़र में भी आप चीज़ें जो है सर्च वगैरह कर सकते हैं। और इस तरीके से आप करेंगे तो इस तरीके से माउस की तरह होवर आता है, लेकिन कंट्रोल आप मोबाइल से कर सकते हैं, मतलब रिमोट से कर सकते हैं, ठीक है। आप नॉर्मली सेटिंग देखेंगे इनकी, होम पेज है आपका, बुक मार्क कर सकते हैं जो जो भी आपकी फेवरेट वेबसाइट है यहाँ पर, ठीक है, ताकि आप इजीली एक्सेस कर सकें। हिस्ट्री में जाएंगे तो नॉर्मली जो भी आपने सर्च किया होगा, डाउनलोड्स में जो भी आप फाइलें डाउनलोड करेंगे, डाउन डाउनलोड के लिए आप एक बात हमेशा याद रखना, कोई भी ब्राउज़र आप भले इंस्टॉल करें, आपको डाउनलोड के लिए परमिशन देनी पड़ेगी, यानी फाइल और मीडिया की परमिशन देनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपकी जो फाइल है वो डाउनलोड होगी। आप विदाउट परमिशन डाउनलोड नहीं होती फाइल है। तो मैं खुद दो दिन से परेशान था कि इसमें फाइलें क्यों नहीं हो रही है डाउनलोड, बाद में समझ आया कि परमिशन देना होता है, उसके बाद हमने इसमें फाइलें डाउनलोड करके भी देखी है तो सारी फाइलें डाउनलोड होती है, ठीक है। तो परमिशन के लिए सिंपल से आप ओके प्रेस करेंगे और परमिशन जो है आ चुकी है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे वो निशान हट गया और नो डाउनलोड येट आ रहा है। तो इस तरीके से जो है आप सारी फाइलें डायरेक्ट अपने मोबाइल में सर्च करने के बजाय या अपने लैपटॉप में सर्च करने के बजाय अपने डायरेक्ट अपने टीवी में सर्च वगैरह या डाउनलोड वगैरह कर सकते हैं।
ठीक है। और बिल्कुल सिंपल सा इंटरफेस होता है, आप देख सकते हैं डाउनलोड आ गया, सेटिंग आ गया। सेटिंग में कोई ज़्यादा खास नहीं रहती, जैसे क्लियर ब्राउजिंग डाटा, पिन वगैरह लगा सकते हो, कर्सर वगैरह के मोड चेंज कर सकते हो, एड ऑन वगैरह यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से अलग अलग ब्राउजर की अलग अलग सेटिंग रहती है और बिल्कुल सिंपल सी सेटिंग रहती है, ठीक। कंपेरेटिवली जो Google Chrome हमने यहाँ पे यूज़ किया इसमें, तो भाई वो तो क्या बताएं, बहुत ही हालत ख़राब हो गई टीवी की भी, इतना स्लो टीवी को कर देता है आपके। और मैं अगर पर्सनली सजेस्ट करूँ तो मैं खुद नहीं चाहूँगा कि आप किसी भी तरीके से इस Google Chrome Browser को जो है अपने टीवी में इंस्टॉल करने का ट्राई करें, क्योंकि इससे आपका टाइम भी वेस्ट होगा। जैसे हमने आपके लिए जो है इस वीडियो को बना रहे थे, हमें ऑलमोस्ट दो दिन लग गए प्रॉपर जो है Google Chrome का वर्जन ढूंढने में और उसको टीवी में इंस्टॉल करने में, चलाने में, ठीक है, प्रॉपर तरीके से। तो हमने सारे मेथड ट्राई करके देखे, लेकिन कोई भी प्रॉपर मेथड नहीं है जिसके थ्रू आप Google Chrome को बिल्कुल स्मूथली चला सकें। स्मूथली वर्ड तो मतलब भूल ही जाओ, ठीक है। उसकी जगह अगर आपने चलाना ही है, ब्राउज ही करना है अपने टीवी में, अपने टीवी के बाय डिफ़ॉल्ट ब्राउज़रों को यूज़ कर सकते हैं, वो ज़्यादा बेटर चॉइस रहेगी, ठीक है, कंपेयर टू Google Chrome। बाकी बहुत सारे लोग समझ भी गए होंगे कि गूगल इतनी बड़ी कंपनी है, फिर भी उन्होंने Google Chrome को जो है टीवी के लिए नहीं बनाया। वो इसलिए नहीं बनाया क्योंकि बहुत सारे लोग जो है टीवी को एज अ एंटरटेनमेंट और सिर्फ देखने के लिए जो है एक्सेस करते हैं, ठीक है। कोई भी ब्राउजिंग के लिए यूज़ नहीं करता, बहुत ही लिमिटेड लोग होते हैं जो ब्राउजिंग के लिए यूज़ करते हैं टीवी को। और ये सारे काम अपने मोबाइल पे, लैपटॉप पे एक्सेस कर सकते हैं। और ये तो अब से Smart TV आने लगे हैं, इसलिए थोड़ा बहुत लोग जो है इसमें ब्राउज वगैरह और कुछ चीज़ें जो है डाउनलोड वगैरह करते हैं। बाकी जब आप जियो फाइबर या जो प्रॉपर तरीके से टीवी वगैरह देखते हो तो उसमें आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं रहती, ना ही ब्राउजिंग की ज़रूरत रहती है। इसलिए जो है गूगल वालों ने Google Chrome को जो है नॉर्मली इसके लिए डेवलप भी नहीं किया होगा मेरे हिसाब से। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और इसी तरह का सिमिलर कंटेंट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं।